असलाम अलेकूम इस द्वा के साथ के आप सब पहेरियत हों अल्ला की खास रह्मतें बरकतें और अनायतें आप सब पर महर्पान हों मेरी दिली द्वाएं और नेकतमनाएं आप सब सुनने वालों के साथ हैं जिंजर गारलिक ओनाय होगा वाएं जिंजर गारलिक ओनियन को थोड़ा सा पानी डाल जाल के मैंगें 12 हें और रगारलिक पांप साथ ही है लेम मीट है और उसी हिसाब से मैंने जिंजर गार्लिक ओनियन लिया है और यहां पर मैं मतन मसाला बना रही हूँ इसमें नमक मिर्च खल्दी डाल दी है जितना भी आप मतलब जिंजर गार्लिक ओनियन या नमक मिर्च मसाला एक किलो गोश में डालते हैं आप उसी हिसाब से पर है बड़ी लाइची दार्चीनी और लॉंग यह थोड़े से थाबत मसाले अगर ऐसे ही आप खाने में डाल देंगे स्पेशली घोष्ट बनाते वकत तो आप देखेगा कितना ही जबदस इसका जाइका और खुश्बू होगी बले यह खाए नहीं जाते हैं और तीन गोष्ट ने घल जाना है और अभी काफी टाइम ही हो गया है मैं गोष्ट जब भी पकाती हूँ तो उसको इस तरह देखची में ही पका लेती हूं थोड़ा ताइम लग जाता है अब तीस से चालिस मिनट लग जाते हैं और अभी मैंने जैसे आपने देखा मैंने मीट को च फ्लेम पर रखके ही मैं इसको सासाथ भूनती जा रही हूं और इसका ओल सेपरेट हो जाएगा अजब तक इस तरह भूनने वाले मसालन में जब तक थोड़ा सा पानी होता है उसका ओल सेपरेट नहीं होता और जब ऑल सेपरेट हो जाए तो मतलब उसमें जो पानी है वो ख और इसको अच्छे से mix करके इसमें डाल दिया है और इसी योगर्ट के जो योगर्ट है इसमें इतना लीकवट है के थोड़ा सा कई जो गोश्ट गलने वाला है वह इसमें गल जाएगा वैसे मैं पूरी रैस्पी ऐसे बता रही हूँ जैसे मैं कोई रैस्पी अपलोड कर रही हूँ पिर इस तरह जब मैं कुकिन शामिल करती हूँ तो बहुत सी सिस्टर पूछती है आप इसकी रैस्पी दें इसकी रैस्पी दें तो पिर इसी वज़े से मैं थोड़ी तफसील से हैं रख लें सत्यों के मोसम में ऐसे खाने बड़े ही अच्छे लगते हैं नान के साथ इस सालन को खाएं तो फिर देखें क्या ही नसाफ होता है और थोड़ा सा साबत मसाला डालने से आप अगर इस रेस्पी को ट्राय करें तो आप देखेंगे के बिल्कुल ऐसा लगेगा ज किया है अमोमन छोटे सा हैंड बैग जो होते हैं वह वाले ही बैग मैं ज्यादा तर बाइक करती हूं इस साइज के बैग को कैरियर बैग बोलते हैं आप कई शॉपिंग पर गेंग है तो थोड़ी बहुत चीज़ें आपकी इस बैग में भी आ जाएंगी जैसे कि अभी सन नहीं आई तो अभी मैं रिटर्ण करवाऊंगी तो वो मेरे साथ चली जाएगी जो उसने बाइक करना हो तो कर लेगी तो इस तरह के बैग में थोड़ी बहुत चीज़ें जो हैं वो आ जाएंगी और मेरे हस्बंड मेरी हेल्प करवा रहे हैं इसके टैग उगरा उतारन और एक है यह वला हैंड हैंड है मैं लाई थी जारा से अपनी सालग्रा पे लाई थी मैं ख मुझे बहुत यज़ो रगा इसका डीजाईन और इस सोली नैंटीन पाॉंड और जो पहला था वो फूर्टी पाॉंड का था और अभी मैंने इसको इस्तामाल नहीं किया इस पां ठीक है आप यूस कर लो अभी मैं गई हूँ जी माठा लान और इस तफ़ा पता नहीं मुझे इस तरह के जो बलाउस होते हैं वो काफी अट्रैक्टिव लग रहे हैं और मैंने कुछ एक बाय किये हैं और ऐसे उतर जैसे आप शुवार कमीज पहनते हैं या मैक्सी ड्रेस पह पहना है यह भी सेम वो ही है बस यह है यह है कि वह ब्लैक कलर का है और यह जो आप लोग के डिजाइन है सेम इसी पैटरन और इस डिजाइन में यहां पर पढ़े हुए हैं जो मैक्सी ड्रेस हैं वह भी हैं पहले यहां से ऐसे ड्रेस नहीं मिला करते थे लेकिन अब देखे पिछले चंद एक सालों में ये जो ऐसे मैक्सी ड्रैसिस हैं ये बहुत ज़यदा विराइटी में और वाईट रिंज में हैं लीलन लीलन से ड्रैस में लीलन फेबड़ी कम या शफून में छопас तरह ये और हम इने एसीली केरी कर सकते हैं हम इनको लेगिंग के साथ या डेनम जीन के साथ आराम से पहने जा सकते हैं जिस तरह के कपड़े हम पहनते हैं इतनी बड़ी बड़ी हील्स कौन पहनता है जरूर बताईएगा मैं बिल्कुल नहीं पहन सकती मुझे एक श्यूज यहाँ पर प्संद आए यह वाले जो है यह थिंग रॉयल ब्लू कलर है लेकिन इसमें साइज नहीं था अच्छा यह देखके आप बताईएगा अच्छा इ नहीं पूछूंगी यह पीजा कटर है आइटिंग मैंने यहीं पर पहली दफ़ा देखा काफी यूनीक स्टाइल का लगा मुझे और यहां पर देखे क्रिस्मस की डेकॉरेशन लगी हुई है शॉपिंग सेंटर में फोर्ज शॉपिंग सेंटर है गलासकों में जो रहते है और मैं जब इने देख रही थी तो मुझे ऐसे लग रहा था कि अभी कल की बात थी यह सारी चीज़ें यहां पर लगी थी अब दुबारा से आगी कि साल इतनी जल्दी गुजर गया सेम यही डेकॉरेशन हर साल लगती है यह जो मिडल में लैंप है यह मुझे बाहर विंड कलर के ही डेकॉरेशन पीसीज लगे हैं कुछ यह काफी अच्छे हैं लेकिन कुछ यह बहुत ज्यादा बड़े हैं ऐस यूज़ स्कूल छोड़ने जा रही हूं बच्चों को तो बेटा और चोटी बेटी कह रही थे कि हम पैदल ही जाएंगे क्योंकि स्कूल इतनी पास है तो मेरे हस्बन बड़ी बेटी को छोड़ कर आए स्कूल तो फज़र ने फोरण ही गाड़ी में चलांग लगा दी कि मैं तो पैदल नहीं जाओंगी तो मुझे गाड़ी में जाना है तो फिर छोड़े बच्चों को मैं पैदल स्कूल छोड़ने जा रही हूं अभी ये ने पर ली है चार किलो गाज ने जिनको ग्रेट कर लिया है और तीन लीटर इसमें दूट डाला है हरी लाइचेया मैंने डाली है इसमें चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें डाल सकते हैं और इसको अच्छा खासा टाइम लगता है तकरीबन धाई तीन घंटे लगे थे इसको पकने में हलांके चार किलो गाज रहें थी ड्राय मिल्क पाउडर से फुल फैट ड्राय मिल्क पाउडर से मैं खोया बना रही हूं इसकी रैस्पी का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बोक्स में छोड़ दूंगी और यहां पर देखें कि दूट कहले इसमें कितना ज्यादा था दूट जब ड्राय हुआ है तो इसका खौया सा होता है, और इसको आपने कितना पकाना है इसमें मैंने बटर भी डाला है इसको कितना सूखा रखना है कितना आपने इसको ड्राइ रखना है ये आपकी अपनी मरजी है थोड़ा सा ड्राइ मिल्क पौडर भी मैं इसमे डालती हूँ और यहाँ पर देखे मैंने भी टोए उठा के लिए आया इसे पहले के मैं भूल जाओं आज एक शाजिया खान शाजिया खान के नाम से व्लोगिंग चैनल है आपको उनके चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्लीज विजिट ओन डैट चैनल एंड आलसो शो यूर स्पोर्ट बि हैं जी चिकन तिका स्ट्राइप चिकन तिका वैसे बनाने में और इस तरह स्ट्राइप में बहुत ही फर्क पड़ जाता है यकीन जानिए यह बहुत मज़े का यह बना चिकन तिका स्ट्राइप और यह मैंने बनाई है क्यों यह भी मैं अभी आपको दिखाती हूं मैंने ब बनाती हूं यह जो पफ पेस्टी के साथ बनती है पास्टियां और यकीन जानी इतनी मज़े की बनी और यह बन रही है फजर की फर्माइश पर मेरे बाकी बच्चों में कोई बात कह देता है तो थोड़ा सा हो जाता है चाहा मैं कर लूँगी बना दूँगी लेकिन फजर तोर पर हमने बनाई है और इतनी मज़े की बनी के हाथो हाथ खाई गई गई क्षाना पीना खा लिया तो थोड़ा काम भी कर लेते हैं घर की अपस्टेयर की सफाई करने वाली थी तो मैंने बच्चों को स्कूल छोड़ कर आई हूं तो फोरण से ही मैं अपस्टेयर चड़ गई उपर के मैंने आज सारे घर की जो है डीप क्लीनिंग करनी है और पहले मैंने बैडिंग सारी उतारी है और सारे घर की डीप क्लीनिंग की डस्टिंग की मॉप किया और सारी सफाई की और बहुत ज्यादा डिटेल से मैं इसलिए नहीं शेयर कर रही हूँ क्योंगे मैंने पहले मैं लाई थी लिडल से लाई थी शावर कर्टन और चंद हफतों में इतना खराब हो गया उसको देखे गुसा चरता था तो मैं भी वहां गई मुझे अच्छा लगा तो मैंने का चलो मैं ले आती हूं कमसकम इसको तो उतार के फैंका जाए तो बस यहीं तक है जी मेरा यह रखें आला हाफीज